नमस्कार, आप देख रहे हैं Amar Ujala Rajasthan और आपके साथ मैं हूं राधा बगोत्रा। बात करेंगे होने वाले विधानसभा चुनाव के बारे में। तो आपको बता दें कि राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन भरे जा चुके हैं। कांग्रेस ने एक सीट गठबंधन के लिए छोड़ते हुए एक सौ निन्यानवे सीटों पर अपने प्रत्याशी जो हैं उतार दिए, जबकि बीजेपी ने पूरे दो सौ सीटों पर अपने उम्मीदवारों को उतार दिया है। प्रदेश की दो सौ विधानसभा सीटों के लिए करीबन दो हज़ार छह सौ पाँच उम्मीदवारों ने अपना जो है नामांकन पत्र भर दिया है और तीन हज़ार चार सौ छत्तीस नामांकन पत्र भरे जा चुके हैं। राजस्थान के सियासी मिजाज को देखे जाए तो टक्कर में बीजेपी और कांग्रेस के प्रत्याशियों को ही मानी जा रही है, लेकिन कई सीटों पर इन पार्टियों के बड़े बागी नेताओं का आलाकमान की मुश्किलें जो है वो बढ़ सकती है। आइए जानते हैं कि किस तरह से इन दोनों पार्टियों के बागी नेता जो हैं वो होने वाले विधानसभा चुनाव में दोनों के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं। तो आपको बता दें कि पायलट और गहलोत के करीबी बागी माने जा रहे हैं। सत्ताधारी दल कांग्रेस से बागी होकर सोलह नेताओं ने नामांकन दाखिल किया है। आपको बता दें कि राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ से मौजूदा विधायक जौहरी लाल, बसेंडी से वर्तमान विधायक खिलाड़ी लाल बेरवा, नोखा से कन्हैया लाल झंवर, लूणकरणसर से वीरेंद्र बेनीवाल, छबड़ा से नरेश मीणा, सादुल शहर से ओम बिश्नोई, सवाई माधोपुर से अजीज आजाद, नागौर से हबीबुर रहमान, शाहपुर से आलोक बेनीवाल। चलिए बात करते हैं कि बीजेपी के पांच पूर्व मंत्री समेत उन्नीस बागियों ने बागी नेता के बारे में जो बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी कर सकते हैं आने वाले विधानसभा चुनाव में। तो कांग्रेस के मुकाबले बीजेपी में बागियों की संख्या ज्यादा है। पार्टी से बगावत कर उन्नीस नेता चुनाव मैदान में उतर चुके हैं, जिनमें से पांच मंत्री भी रह चुके हैं। पार्टी से बगावत कर चित्तौड़गढ़ से मौजूदा विधायक चंद्रभान सिंह आंकिया और शाहपुर से शाहपुर भीलवाड़ा से वर्तमान विधायक कैलाश मेघवाल ने निर्दलीय पर्चा भर दिया है। मेघवाल को पार्टी से निष्कासित भी किया जा चुका है। इसके अलावा झोटवाड़ा से राजपाल सिंह शेखावत, डिडवाना से यूसून खा, यूनुस खान, तो वहीं कामा से मदन मोहन सिंघल भी जो है वो चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। खंडेला से बशीधर बाजिया चुनावी मैदान में उतर गए हैं। कैलाश मेघवाल भी उतर चुके हैं। इसके बाद हम बात करें तो ये वसुंधरा राजे के करीबी माने जाते हैं। इसके अलावा युवा नेता रविंद्र सिंह भाटी ने शिव सीट से निर्दलीय उतरकर ताल ठोक दी है। भाटी करीब सात दिन पहले बीजेपी में शामिल हुए थे, लेकिन पार्टी ने उन्हें टिकट नहीं दी, इस कारण उन्होंने बगावत कर दी है और फिर निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतर गए हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि बागियों को लेकर क्या कर रही है बीजेपी। तो आपको बता दें कि बीजेपी ने पार्टी के सभी जिला अध्यक्षों से बगावत कर रहे निर्दलीय चुनाव में मैदान में उतरे जितने भी नेताओं हैं उनसे उनकी सूची मांगी है। माना यह जा रहा है कि पार्टी के बड़े नेताओं ने बगावत कर चुनाव में उतरे हैं और उन उम्मीदवारों को लेकर बैठक कर उन्हें चर्चा करेंगे और आगे की रणनीति जो है वो बीजेपी तैयार करेगी। नामांकन वापस को लेकर नेताओं को मनाने का जो सिलसिला है वो भी शुरू हो चुका है।
चुनाव आयोग ने नौ नवंबर तक नाम वापस लेने का समय दिया है। ऐसे में जो नेता मानने को तैयार होंगे उनके नामांकन पत्र वापस भी कराए जा सकते हैं। इसी तरह अगर हम कांग्रेस की भी बात करें तो कांग्रेस भी अपने बागी नेताओं को मनाने का काम कर सकती है, ताकि कम से कम सीटों पर बागी नेताओं का सामना कांग्रेस को होने वाले विधानसभा में करना पड़े। इसके बाद अगर हम बात करें तो पार्टियों के लिए बागी किस तरह से टेंशन बनी हुई है उसके बारे में जान लेते हैं। बीजेपी और कांग्रेस से बगावत करने वाले नेताओं में से कई ऐसे हैं जो पार्टी के उम्मीदवार की जीत में मुश्किल खड़ी कर सकते हैं। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि साल अगर दो हज़ार अठारह की हम बात करें तो साल दो हज़ार अठारह के चुनाव में उनतीस सीटें ऐसी थी जहां हार जीत का अंतर हजार से पाँच हजार वोट का था। इसमें तेरह पर बीजेपी, नौ पर कांग्रेस, चार पर अन्य और तीन पर निर्दलीय उम्मीदवार की जीत हुई थी। तो वहीं अगर हम बात करें नौ सीटें ऐसी भी थी जहां हजार से कम वोट पर हार जीत हुई थी। ऐसे में ये बागी नेता बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों का खेल राजस्थान में बिगाड़ सकती है। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस तरह की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।